यहां लगभग पूरी कर ली हैं अंतिम चर्णों में सारी कारवाई उनकी चल लई है और युद दस्तर पर इसे हम समयबद तरीके से आगे वढ़ा देंगे 22 के बाद भी से राम जन्भों में तीर्द छेत्र न्यास के द्वारा प्रवश्री राम लला के दर्सन करने के लिए जो भी कारे उसना तैयार होगी इसके इनसार यहां पर अस्थाने अस्तर पर राज्य सरकार पुरा स्योग करके आने वाले सरधालों को यहां पर पुरी सरधा के साथ उन्हें दर्सन करने का उसर प्राप्त होगा यहां विवस्ता सुनिश्चित करने के लिए अस्तर पर पुरा स्योग दे रही है इसके लिए टैंड सिटी भी लगाई गई है धरम सालाओं को भी तैयार किया गया है होटल्स भी यहां बने हुए हैं लखनों वाराणासी प्रियागराज गोरकपूर या अन्या सहरों से यहां के आने के लिए एक बहतर ग्रीन कोरिडोर की विवस्ता भी दी गई है जिससे कहीं भी किसी को कोई दिक्कत न हो सुरक्सा की पुक्ता विवस्ता की जा रही है किसी भी अस्तर पर किसी भी सरधालू को दिक्कत न हो इसके पुरे प्रियास के जा रहे हैं अभी से तैयारियां की जा रही हैं क्योंकि हर एक मन में उत्सा है उमंग है माज सदी के बाद या उसर आया है तो स्वाभई गुरुप से हर सरधालू इस बात को चाता है कि मैं भी रामला का दर्शन करूँ मेरी अपील होगी सभी स जनता जनार्दन से कि जो भावनाएं उनके मन में है वही हमारे मन में भी है और इसलिए हम लोग बहतर तालमेल और समनवे से अगर दर्शन करने के लिए आएंगे तो दर्शन भी हो पाएगा और किसी प्रकार का कोई कस्ट किसी भी स्थरधालों को और किसी भी आने वाले यात्री को अयुद्या धाम में नहीं होगी पैदल लोग न चले हम लोग देख रहे हैं बहुत सारी जगे से लोग पैदल चले आ रहे हैं पैदल न करें भी संड़ सीत लहरी चल लई है अपने बिना बताए कारिकरम के अनुसार भी न चले राज्य के अंदर हम लोग विवस्ताएं दे रहे हैं जनपदों को भी देंगे राज्यों को भी विवस्ता देंगे पसका कर हम लोगी कॉरणिबेन करेंगे और ते भी 34 नजियाद से साथ भेति जिसֹ के बारे सी चर्चा करों eer करेंगे लेकिन अगर हर ब्यक्ति अपने तरीके से आएगा तो कहीं अभिवस्ता किसी स्तिती न पैदा हो ये हमें देखना होगा और हर ब्यक्ति इस बारे में अपना जैसे अब तक सयोग करते रहे हैं तो उस सयोग को अगर आगे भी जारी रखेंगे तो हमें भी बहुत सुवधा होगी और हर एक सरधालो को आने वाले सरधालो को भी प्रभू स्री रामलला के 500 वर्सों के बाद कई सताप्डियों के बाद दर्शन करके आनद के अनभूती होगी अन्ताकरण से उन्हें आनद के अनभूती होगी इसके लिए भी बहतर कोडिनेशन की दिसा में प्रियास प्रारंब किये गए है मैं पुरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि जैसे कारिक्रम अब तक सभी सकुसल संपन हुए है 22 जनवरी का कारिक्रम भी एक एथ्यासिक कारिक्रम है भारत के विश्वास और लोक आस्ता की पुनरपर्थिस्था का बहारत के गौराव की पुनरप्रतिष्टा का कारिक्रम है इस कारिक्रम को हम लोग जनता जनारदन और सभी आम जन्मानस की सहयोग से पुजय संतों के आस्रीवाद से राम लेला की कृपा से सकुसल संपन करने में सफल होंगे आप सब भी यहां पर इस वीशन सीत लहरी में हैं मैं आप सब को भी हरते से धनेवा देता हूं कि आयोद्या की पलपल की घट्टाओं को पलपल की खबरों को आप देश तक पहुचा रहे हैं और इस अपील को भी पहुचाएंगे कि बिना प्रोग्राम के और बिना किसी उसक कि अगर लोग थोड़ा सा धैरे रख करके अपनी बारीक अंथचार करने के साथ यहां के लिए कारिकरम के नुसार आएंगे तो किसी को भी और सुवधानी होगी इस प्रकार की बिवस्ताइं यहां पर की जा रही हैं और प्रदेश सरकार अस्थाने प्रसासन इसमें भरप कर रहे हैं और प्रदेश में हम लोग ने इसके लिए बीट परणाली भी लागू करने के लिए का है जो निचले अस्तर तक लोगों से संबाद बना के उनको लाने और उनको बिवस्ते किसे दर्शन कराने में युगदान दे सके हर प्रकार की बिवस्ताइं होंगी उसके ल